सब्सक्राइब करें सक्सेश्त्रीविंग चैनल को और बेल आइकन को बाए हमारे लेटेश्ट वीडियो अब से पहले दिखनेए नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है सक्सेस्ट्रिविंग चैनल में और आज मैं आप सभी के लिए अलाबाध हाई कोट ग्रूप सी का फाइनल एक्सपेक्टेट सेफ कटफ और मेरिट लेकर आया हूँ काफी लोगों कॉमेंट्स आये और लोगों को जानना है कि कितने नमबर वो करकर आए टाइपिंग में और टोटल उनका नमबर कितना सेफ रहेगा टाइपिंग होने के बाद तो उस अधार पर मैं वीडियो बनाया हूँ कि आप इतना नमबर अगर कर पाते हैं टाइपिंग क कटफ को को जानते हैं कितना कटफ लकभग जा सकता है तर्फ उस दुरू करते हैं वीडियो को है तो दोस्तों यह सेफ कटफ हैं अगर आप इस नमबर के अंदर रहते हैं इतने जो नमबर बताया जाएगा तो आप सेफ हैं और आपकी टाइपिंग होने के बाद अपने नं जनरल अन्रिजर्फ कटेगरी का है अन्रिजर्फ कटेगरी को कम से कम 128 लेकर 135 तक 128 से 135 के बीच में अगर उनका नंबर आता है तो वो सेफ जोन में है मतलब कि उनका सेलेक्शन पक्का हो जाएगा और इसी तरह से OVC भी लगबग इसी के बराबर आता है आप जान रहे हैं जन जनरल के आसपासी रहता है तो OVC का जो कटफ त्यार किया गया है 126 लेकर 133 तक 126 से लेकर 133 के बीच में अगर आपका नंबर आता है रिटेन और टाइपिंग का जोड़ कर तो आप सिर्फ जोन में है और कुछ पॉइंट इधर उधर ज्यादा कम हो सकता है लेकिन ये एक राउंड फिगर में लिया गया है तो आगे देखते हैं SC के लिए SC के लिए 120 से लेकर 125 तक 122 125 अगर आपका नंबर आता है तो आप सिर्फ जोन में है और ST के लिए 110 से लेकर 115 के बीच में अगर आपका नंबर आता है तो आप लोग सिर्फ जोन में है तो चलिए देखते हैं आगे सब कटेगरी का cutoff कितना रहेगा और कितना safe रहेगा उनके लिए यह सब कटेगरी के लिए cutoff है और women's के लिए इसमें 115 से 120 की बीच में अगर women's रहती है उनका number रहता है return और typing का जोड़ कर तो वो safe zone में है उनका selection पक्का हो सकता है और इसी तरह DFF Freedom Fighter के लिए hand rate से लेकर 115 की बीच में उनका number आता है तो वो safe zone में है और physical handicap pH के लिए 115 to 122 इनका भी लगभाग women's के बराबर ही जाता है cutoff तो यह लोग भी अगर इस number की बीच में आते हैं इतना करके आते हैं टाइपिंग के बार total तो यह safe zone में रहेंगे और ex-serviceman का cutoff सबसे low जाता है तो ex-serviceman 70 to 90 के लिए 90 करके आते हैं total तो यह लोग safe zone में रहेंगे तो दोस्तों यह था expected cutoff जो safe cutoff था आप लोग अगर इतना करके आते हैं तो आप safe zone में रहेंगे और आपकी selection पक्का हो जाएगा तो वीडियो अच्छी लगी हो तो like करे, share करे, subscribe करे चैनल को ताकि आपको इलहाबाद high court से समन्दी सभी वीडियो समय से प्राप्त हो सके